तो ये किसान आंदोलन की जो दूसरी सबसे बड़ी ताकत है कि ये सभी धर्मों का, सभी जातों का, सभी संप्रदाओं का आंदोलन बन गया है। वर्गी कलन किया है धर्म के आदार पर। लोगों को दुमाकों में नफरतें बोई हैं हिंदू मुसल्मान के अंदा धर्म के नाम पर। इस किसान आंदोलन की खुबसूरती है साथियों कि इस नफरतें जो बोई गई ती उस नफरतों को खतम कर दिया इस किसान आंदोलन है। आज एक किसान अंदुलन हिंदू-मुसलम सी किसाई आपस में हैं भाई भाई ये नारा लगा करके सामोल के एकता का नारा लगा करके जो हमारे देश की धर्मने पेचता ता मूल भाव है जो हमारे सम्मधान का मूल भावना है धर्मने पेचता इसको लागू किया है इस किसान नाम पर धर्म के नाम पर कोई भेदुआओ नहीं मिले गा तो इस इसान आंदोलन की सबसे बड़ी ताकत है समोइटता और धर्म निर्पेख्सथा इस इसान आंदोलन ने देश की जो समदान की मूल भावना घुड़ दिया है जिस मूल भावना को ये RSS की जो भारती जन्ता पार्टी की सरकार है वो तोड़ना चाहती थी उस मूल भावना को जोड़ दिया तो इस आंदोलन का भौती सकारात्मा पक्षे साथ हुए जिसको साथ हमको ध्यान रखना जिसको साथ हमको समझना है अभी मैं आपको बताओं हर्याना के अंदर जितने अगड़ी और पिछड़ी जातियों के आंदोलन हुए जो नफरतें वो ही गई थी जातियों के अंदर भी जो जगड़े चलेते जातियों के अंदर भी जो आपस में हमले हुए थे उस हमले का जो घाओ था उस घाओ को भरा है किसान अंदोलन वाग सभी लोग सभी गुरुप के लोग इस किसान अंदोलन में एकजुट हो करके लड़ गए अभी जो किसान पंचात हो रही उसमें 36 ब्रादरी के लोग सामिल हो रहे 36 ब्रादरी के लोग सामिल हो गए सबकी एक जुटता एकता बन गई वापिस तो इस सरकार ने जो पांसा सालों में सद्यान किया था जनता की एकता को तोड़ा था इस किसान अंदोलन ने जनता की एकता को जोड़ दिया यह बहुत बड़ा काम किया साथ है आप पस्त्मी उत्तर प्रदेश में देखना जो इस तरीके से उपद्रो कराए गए थे उसका एक असर था भाप है पस्यमी उत्तर प्रदेश में और यह पूरा उत्तर प्रदेश का हिस्सा है दिल्ली से जो लगा हुआ हिस्सा है मगर सातियों इस किसान अंदोलन ने वो जो आपसी का जो कलेश था आपसी का जो भेदभाव थ जोड़ दिया है उस भोग उस भेदबाव को वापस जोड़ दिया है और साले लोग एगजुट होकर के इस किसान आंदोलन के साथ खड़े हुए इसी तरीके से साथी उत्तर प्रदेश में भी बहुत बड़ा सडियन था हिंदू-मसल्मान के नाम पर बहुत सारे दंगे मगर साथी उस किसान आंदोलन में जो हिंदू-मसल्मान के अंदर जो बबाद चर रहता नपरतें चर रही थी वो कमजोर हुई है वो खतम हुई है किसान एगजट हुआ है एकजट होकर के इस किसान आंदोलन में सामिल हुआ है बड़ी संख्या में दूद आटा, चाओल, गेहूं सब्दियां जो मुस्लिम बहुल आवादी हैं, मुस्लिम बहुल गाउं हैं, मुस्लिम बहुल जो छेत्र हैं, उनसे आरा है किसान आंदोलन, एक जुड़ता है जिसको तूटे हुए चीज को जोड़ दिया, तो किसान आंदोलन की लड़ाई का सकारातमक पक्ष है, किस किसान आंदोलन ने जितने भी नफरत हैं, इस वाजापा की जो हासिवादी सरकार ने बोई ती जनता को तोड़ने के लिए, इस किसान आंदोलन ने सब को एग्जुट कर दिया, ये इस किसान आंदोलन का सकारातमक पक्ष है, ये सकारातमक बात है, ये बहुत जरूरी था, देश की जनता की एक्टा बनाना बहुत जरूरी था, तो देश की जनता की एक्टा कितना प्रचार प्रसार करते उससे नहीं बनती, इस किसान आंदोलन ने पूरे देश की जनता की एकता को बना दिया तो बहुत ही सकारात्मा पक्षे साथी जिसको उनको ध्यान रखने की जरूरत है यह को आसा बात सात्यों बात समयनी है किस तरीके से जाती धर्म के कॉंसेप्ट को तोड़ा इसकिसान आंदो लगने तो बहुत है जो किसी जाती का किसी धर्म का कोई भेखभाव नहीं है इस किसान आंदोलन के लिए किसी भी जाती का किसी भी धर्म का आदमी उस जो दूद का ड्रम है उसमें अपना दूद डालके आता है 36 ब्रादरी का दूद है वो 36 ब्रादरी की एकता का दूद है दूद जो बढ़ता है आटा जो हाँ पे आता है 36 ब्रादरी का मिलके आता एक जो ठोकर के और 36 ब्रादरी में बढ़ता है कितना वारा काम किया है कभी उपवसिवल है एक जुटता कभी होना सम्माव है क्या नॉर्मली कभी ये गाउं के अंदर चत्यस ब्रादरी का खाना खटे बैठके खा सकते हैं नहीं खा सकते साथियों समाज में इस कुडितियों ने वो खास्तोर से जो ये पुझीवादी व्यवस्तागी नितियां जो खास्तोर से जो आरेसेस का जो ये रूडिवादी जो विचार है जो मनुस्मृती की जो पूरी रूडिवादी संस्कृती है उसके आधार पे आप दलतों का पिछोडों का दूद नहीं पी सकते खाना नहीं ले सकते, उनने छू दिया तो फैकना है, कितनी सारी विक्रतियां थी, वो कितनी सारी विक्रतियां है, मगर साथियों इस किसान अंदूलन में हम देखते हैं, इस सारी विक्रतियों को इस किसान अंदूलन ने तोड़ दिया, 36 ब्रादरी का दूद 36 ब्रादरी खा रहा है 36 ब्रादरी का आटा एकटा करके 36 ब्रादरी में बाटा जा रहा है सभी धर्मों का दूद एकटा करके सभी धर्मों में बाटा जा रहा है बागते समय भी धर्म का कोई मतलम नहीं है एकटा करते समय भी धर्म का कोई मतलब नहीं है बांगते समय भी किसी जाती का कोई मतलब नहीं इसलिए जाती के नाम पे जो बटवारा था धर्म के नाम पे जो बटवारा था वो दोनों बटवारा को किसान आंदुलन के मुमट ने तोड़ दिया है एक जुट बना दिया है कितना बड़ा काम कर दिया है अच्छंभाव को सम्भाव कर दिया है आप समझ नहीं सकते कितना बड़ा काम कर दिया है तो ये सात्यों सकारा अत्मक्तत हैं जिसको हमको समझने की जरूरत है जो मैंने आपको समझाने की कोसिस की है इस आंदोलन की एक ताकित और है जो जो सबसे बड़ी ताकित बनी हमारे देश का देश ब्यापी जो भी आंदोलन हुआ आस तक इस इत्यास के अंदर वो आंदोलन हमेशा जो हिंदी वासी छेतर है उत्तर प्रदेश, पंजाब, हर्याना, दिल्ली, राजिस्थान ये जो एर इतने भी सारी बिद्रों हूँ, उसके बाद वो बिद्रों पूरे देश में फैलता है, इस किसान आंदोलन में भी सबसे बड़ी जो ताकित है वो पंजाब से सुरू हुआ किसान आंदोलन, पंजाब के किसानों ने उसका नित्त किया, उसके बाद से फिर वो हर्याना के कि उसके बार से राजिस्तान और पश्चमी उत्तर प्रदेश के किसान उतके साथ जुड़े आज पूरा देश का किसान जोड़ा है। तो यह जो इस आंदोलन की ताकत सबसे बड़ी क्या है। सिर्स नित्त में जो विचार है समझ्ध है वो पंजऑ के किसानों के हमाएं। हर्याना किसान उसके साथ जुड़े होगे हैं। और पस्चिमी मुत्तर प्रद्रेश के लोग जुड़े होगे राजिस्तान का जो छेत्र हर्यान इसे लγαए जोड़ा हुआ है। और पुर्य चेतर के बारे में एक कहावत है सातियों, जिसको समझना है, बहुत सारे लोग नहीं जानते होगे, हमको कई लोगों ने वहाँ बताया है, ये जो चेतर है, चेतर के बैट के लोग, बड़े मुश्कल में किसी मुद्दे के लिए तियार होते हैं, आंदोलन के सड़क पर निकल आए, फिर जीते बिना वापस नहीं जाते, जब तक वह अंदोलन जीत नहीं लेंगे, तब तक वह वापस नहीं जाएंगे, ये बिल्कु सुनिश्चित है, और ये इस अंदोलन की एक ताकत है, और ये अंदोलन को जो ये ताकत है, ये ताकत फेलाने का, इस ताकित के अंदर इतनी ताकित है कि इस आंदोलन को देश में फैलाने का ताकित है इनके बास पूरा दुनिया के अंदर आंदोलन को फैलाने का ताकित है इस पूरी एरिये के बादे भूखन्ड के उपास इसलिए जो भूकन्डस की जो नितत है ये नितत भौती टाकतवर तरीके से हर चीज को समझ के सोच के इस किसान आंदूलन को वो आंगे बढ़ा रहे हैं इसलिए भी किसान आंदूलन बहुत मजबूत है और एक बात और समझना साथ है जो नक्से के साब से समझना है पंजाग के लोगों ने हमेशा कुरवानी दिये पंजाग के लोग हमेशा जागरुख हैं दूसर नमबर हमेशा हर्याना का है उत्तर परदेश का है और आप देखेंगे कि पंजाग के लोग सबसे जादा सेना में हैं हर्याना के सबसे यादा लोग सेना में है राजस्तान के लोग सबसे यादा लोग सेना में है उत्ता प्रदेश के लोग बड़ी संख्या में सेना में है तो ये जो पूरा बैल्ट है जो सेना में हैं लोग ये क्यों है ये इसलिए कि यहां के छेतर के लोग लड़ते हैं, लड़ा के हैं हमेशे लड़ा इंजय लड़ी है मैं नक्सा के अजाय पता हूँ कि दिल्ली के आजुबाजु जितना संगर्स हुआ दिल्ली भौश समय तक सत्ता का केंद्र रहा और दिल्ली पर सत्ता पर कायम करने के लिए जो भी विदेशी ताक्ते आती थी वो पाकिस्तान होके पंजाब होके आती थी उनको दिल्ली फता करने के पहले पंजाब फता करना होता था यदि वो पंजाब फता नहीं कर पाएंगे तो दिल्ली फता नहीं कर पाएंगे इसलिए पंजाब के लोग हमेशा हर ताक्तों से लड़े है चाहे इसलाम एक संगठन आए, मुगल आए उसके पहले भी जितने भी विदेशी ताक्ते आई जो भी ताक्त वर जो भी उस तरब से आया है उसको जहला है पंजाब ने इसलिए पंजाब ने हमेशा से बहुत कुर्वानी दिये है हमेशा जाने दिये हैं वहाँ पे हमेशा लड़े हैं, हमेशा भिड़े हैं इसलिए लड़ा के हैं लड़ने की उनके अंदर बिलिट के अंदर है लड़ने की चमता पीछे नहीं हरते हैं, आगे बढ़ते हैं, जान देने को नहीं ड़ते हैं तो यह एक एक भौगोल की स्थिती है पंजाब की, पंजाब से आते ही अर्याना आता है दिल्ली आती है, उत्तर प्रदेश आता है जम्मू कस्वीर वाला भी इलाका है तो यह जो सारा बैल्ट है उपर का, जहां से बिदेशी ताक्ते आते थे, बिदेशी हमला वार आते थे वो सबसे पहले मकाबला उनसे उनका होता था और यहां तक तो मद्परदेश और पीछे तक साउथ तक जाते जाते तो ठंडे हो जाते इसलिए आप देखेंगे कि अधि के मत्परदेश से जो नीचे है होन के हिस्कुल देखेंगे तो आदम उत्ते जयुत नहीं होता इस तरी खेंड़नी से पंजाब का अर्याना का अदमी होता है तो आपका महराष्heus चलिया की तो यहांग का किसान पन्जाब haryana के किसान की तरह एक्टिव नहीं है उसका नगार और ही कि यह पहले से संगर सी रहे हैं। इसलिए उनों ने लड़ाई, उनके वो बिलेड में है, यह मुझपः नगर वाला अलाका, ठारा सो संताउन का जो विद्रो किया था जो सेनानियों ने, जो सेनकों ने, उसका सेंटर है मुझपः नगर और इस सारा चित्र था, जो आज वापस इस किसान अंदोलन में ताकित रूप में खड़ा हो गया, तो इत्यास है कि तथ भी हैं जिनको हमको ध्या डखना है, यह के लोग हैं जो जो तरीके का उनके अंदर खून के अंदर जीन्स है, तो खून के अंदर जो जीन्स है, वो जीन्स ताकित वर तरीके से खड़ा है, इसलिए एक सान अंदोलन ताकि करके गुन्णा गिर्दी करके दवाया नहीं जा सकता यह बिलकुँ सुनिष्चे थै इसलिए भारती जंता-पाटी की जो सरकात देरों सद्यांत करने के बाद भी अपने सद्यांतों में सपल नहीं हो पाई यहीं मुद्दा खे मन्दप्रदेश में होता चतिस्जड़ में हो और एक पुराने एक्सपीरिंस के साथ वहां के लोग हैं जो दिमागी रूप से, मेंटली रूप से पिरपेड़ हैं. ये भी साती ध्यान रखनाय की बहुत ही ताकित वर उस्य इसको अमको ध्यान में रखनाय। जान दे देगां मर जाएगां अपने आपको बढ़ बात कर देगां मगर पीछे की अटेगा। यह फित्रत है पंजाब और हर्याना के लोगों यही पस्वी उत्तर प्रदेश का हाल है यही राजिस्तान का हाल है बहुत छेत्र राजिस्तान का इसलिए आज की तारीक में जो चारों छेत्र सेंटर बने हुए किसाना अंदो लंगी पंजाब सबसे पहले टोल पराजा फिरी हो जाएगा उत्तर प्रदेश का टोल पलाज विरी होना हुआ और उत्तर प्रदेश बड़ा है उत्तर प्रदेश में वह भी आघ़ दीरे करकी फैले की पक्का है इस ने से चनमे तो यह भी एक टाकत में की जिस पाकत पर एक किसाना आंदोलन डटा हुआ है तो ये सारी चीजे भी हमको धार रखने की जरूरत है। इन सभी लोगों को सिल्यूट करने की जरूरत है। जो इस किसान आंदोलन के नित्त में खड़े हुए हैं और किसानों का आंदोलन का नित्त कर रहे हैं। दिमागी रूप से, नीतिकत रूप से, समझ के साथ सामोईक बना करके इस आंदोलन में लड़ रहे हैं। फिर मैं आई तुमागों गोड़ा हुए है। इसका सबसे बड़ा ताकित है सामोईक्ता पएदा हुए। किसान आंदोलन में सामुईक्ता पैदा बना, मुद्धों आधारिक सामुईक्ता बना, 40 संगठन, 40 किसान संगठन एक दो मुद्धे पर सामुईकी रूप से एकजोट हो गए, दिमार की रूप से तन मन धन से उन मुद्धों के ऊपर एकजोट हो गए, सामोहिक एक्ता से यो अपरेट हो रहा सहीवत किसान मोर्चा का बैठक होता हर दो दन में चार दन में कोई भी इसू तो बैठक करते हैं वो इसका फैसला करते हैं योजना बनाते हैं सामोहिक्ता सामोहिक्ता से मुद्दों की समझ ये सब ताक्ते हैं जो इस पूरे किसान आंदोलन में काम कर रही हैं और किसान आंदोलन को बिखड़ने नहीं दे रही हैं जैसे ये सब्वेस्तारी का जो इंसिडेंट हुआ था उसके आधार पे ऐसा लगड़ा था कि बहुत सारे किसान संगटन फैल जाएंगे बहुत सारे किसान संगटन बिखड़ जाएंगे जब मैं पहले दिन 27 तारी को सरीक किसान मुर्चा की बैठक थी सिंगू बोडर पे तो मैं वाँ पे उपस्ते था मैंने वो प्रेज कॉन पैंस भी कबर की पहले बारी उस दिन में मेरे को समझ आगा था मैंने वह सारे लोगों से पूछा कि जो 32 किसान संगटन हैं पहले से पंजाब के उस में से कितने किसान संगटन तूटे हैं तो वाँ पे सभी साथियों ने बताया था कि उस में से एक भी किसान संगटन नहीं तूटा जिन किसान संग्टनों आराज़ता की है पहले से ही इन किसान संग्टनों के हिस्से नहीं दे तब ही मेरे मन में अगाथ तब ही इस उनच्चत हो गया था कि किसान अंदोलन ये तूटेगा नहीं किसी भी आलत में नहीं तूटेगा तो ये साथी आपको ध्यान रखना है इस किसान अंदोलन की ये ताकित है सामो एक्ता विवित्ता, एक्ता देश की एक्ता भूर सारी चीज़े इस अंदोलन ने दी हैं साथियो जो मैंने आपको कबर किया अब इस वीडियो को यहीं खतम करता हूं इस अंदोलन में हमने क्या पाया इसका वीडियो में अंगला बना हूँआ उसको भी सुनें, जबूर सुनें तो इस वीडियो को यहीं खतम करते हैं आप से अपीले करता हूं कि इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करवाने में सहयोग करें ताकि हमारे लोग भी इस सारी चीज को समझ सकें आप से अपील है कि हमारे चैनल की पिले लिस्ट को पर बिजिट करें बहुत सारे फोल्डर हैं किसान अंदोलन का है, दर्सन सीरीज का है, गुलामी का है RSS के उपर है, बेंगो टाला है बहुत सारे फोल्डर है, बहुत सारे वीडियो है, उनको सुने आप और सुनने के बाद से आप उनको सेर करवाने में सहयोग करें और तीसरा नवेदान है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें हमारे साथ जुड़ जाएं, घंटी दबा लें ताकि कोई भी वीडियो में बना उसका नोटी पेकेशन आपको तुरंट मिले उसको आप वीडियो को सुन सकें, सुनने के बाद अपने दोस्तों को अपने साथियों को सेर कर सकें तो इस या आचा उमीद के साथ कि आप सहयोग करेंगे मैं अपनी बात कतम करता हूँ थैंक्यों साथि धन्वा, थैंक्स